प्यारी दोस्तों आज कल के प्रदूसित वातावन के कारण हमारी स्किन के उपर काफी डस्ट जम जाता है जिसको हटाने के लिए आप लोग काफी हद तक साबुन और फेस वोस का इस्तमाल करते हैं जिसके कारण आपके चहरे पर थोड़ी सफाई तो आपको दिखती है लेकिन इसमें मौजूद केमिकल और रासाइनिक तत्वों के कारण आपकी स्किन को काफी नुकसान पहुंचता है अगर हम अपने किचन में मौजूद तत्वों का इस्तमाल अपने चहरे को चमकाने के लिए करें तो इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा और अमारी चहरा भी चमकने लगेगा जिसके कारण ना हमें पैसों की हानी होगी और ना ही हमारे चहरे पर किसी प्रेकर का ऐसी ही चीजों के बारे में बताने जारी हूँ जिसका इस्तमाल करके आप अपने चहरे को चमका सकती हैं वो भी आसानी से और घर पर ही ये जो परदारत है वो इस प्रेकर से हैं दूद चहरे को धोने के लिए कच्चे दूद का इस्तमाल करें इसको चहरे पर लगाने से ड रूई के फोय के सहारे अपने स्किन पर लगाना है और कुछ मिंटों के लिए उसे ऐसे ही छोड़ दें और उसके बाद आप थोड़ा सा नमक अपने हथेली पर रखके और दोनों हाथों की साहेता से चेहरे पर हलके हाथों से मसाज करें उसके बाद ठंडे पानी से अपने च स्किन वो भी हट जाएगी साथ में ही आपका चेहरा चमकने लगेगा और मुलाइम भी हो जाएगा। चिनी, चिनी का यूज भी चेहरा धोने के लिए किया जा सकता है, चिनी का उप्योग करने के लिए उसको पीस लें, फिर चेहरे पर लगाएं, पानी की साहता से या उसमें गुलाब जल डाल कर, आप चाहें तो निम्बू के रसका इस्तमाल भी इसमें कर सकती हैं, और एलोव और कोई साइज इफेक्ट भी नहीं होता, पापीते के टुकडे को कसले, और बारिक पिसा हुआ होने के बाद इसमें थोड़ा स्याद मिलाकर, हलका सा निम्बू का रस मिलाएं, और हलके आथों से चेहरे की मसाज करें, इससे चेहरा साफ होने के साथ ही जाईयां भी दूर होगी और आपका चेहरा चमकने लगेगा, नारियल तेल, ज्यादतर लड़किया मैक अप हटाने के लिए मैक अप रिमूवर का इसमाल करती हैं, आप नारियल तेल से भी मैक अप को हटा सकती हैं, इससे तोचा की नमी बनी रहती हैं और रौम चिद्रों में मौजुद का जाएगी